जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। justin Trudeau आने वाले समय में बहुत परेशान होने वाला है। ऐसा नहीं है कि शुरुआत से justin Trudeau को लेकर एक नेगेटिव माहौल भारत में था, ऐसा नहीं है। कई लोगों को आज की तारीख में जो अभी अभी पॉलिटिक्स को लेकर सुनना शुरू किया, उनको लगता है कि यार Trudeau को लेकर इंडिया की पॉलिसी बहुत नेगेटिव है। ऐसा नहीं है। Trudeau को लेकर इंडिया की पॉलिसी अच्छी रहा करती थी, काफ़ी पॉजिटिव रहा करती थी, लेकिन हाल के तीन चार सालों में जिस तरह का बिहेवियर चेंज हुआ है Canada का इंडिया के प्रति, और जिस तरह के एलिमेंट्स को पनाह मिल रही है Canada में आ, इंडिया के खिलाफ बोलने की, उसके कारण कहीं ना कहीं जो एक कॉमन इंडियन है उसके सेंटिमेंट्स भी बदले Canada को लेकर, प्लस गवर्नमेंट के तो फिर होने ही थे। लेकिन अब चीज़ें बदलने जा रही हैं। अब ऐसा लग रहा है कि शायद Trudeau ने अपना के रखी थी उस पॉलिसी को भी झटका लगने वाला है, और आने वाले दिनों में Trudeau को अपनी इस पॉलिसी को चेंज भी करना पड़ेगा। इंडिया में आज की तारीख में भले ही गठबंधन की सरकार है, बट उसके बावजूद भी इंडिया इतना वीक नहीं है कि कोई फॉरेन कंट्री इंडिया को अपनी फॉरेन पॉलिसी चेंज करने के ऊपर बाध्य कर सके। Canada और इंडिया के रिश्तों के बीच में अभी एक तल्खपन ज़रूर है, बट उन सब के बावजूद भी इंडिया अपने स्टैंड के ऊपर काबिज रहने के लिए तैयार है। दरअसल Canada के की जो justin Trudeau की जो सरकार है वो इस समय बहुत बुरे संकट में है। jagmeet singh ने उनसे संबंध तोड़ लिया है। यहाँ की कुल आबादी में दरअसल सिखों की संख्या करीब दो परसेंट है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि वहाँ गुरुद्वारों में वोटिंग पर बातचीत भी होती है और डायरेक्शंस भी दिए जाते हैं। सिख समुदाय अपने लोगों के लिए फंड जमा करता है, और आज की तारीख में अगर हम Canada की बात करें तो वहां पर करीब 18 सिख सांसद हैं। दरअसल justin Trudeau का सिखों के प्रति जो एक प्रेम था उसके बाद उनको जस्टिन सिंह Trudeau भी कहा जाने लगा था, लेकिन आज की तारीख में वो एक बार फिर से justin Trudeau बन चुके हैं। जिन jagmeet singh पर भरोसा करके वो भारत को लगातार उकसाने वाले बयान दे रहे थे, उन्हीं jagmeet singh ने उन्हें मझदार में छोड़ दिया है। Canada की संसद में आम चुनाव अक्टूबर 2025 में होने हैं, लेकिन अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पर जो हालात बन चुके हैं उनमें कभी भी आम चुनाव हो सकते हैं। यूं भी अगर आज चुनाव हो जाए तो Canada में justin Trudeau और उनकी पार्टी की लंका लगने की पूरी पूरी आशंका है। Canada के जो हालात आज हैं वैसे पहले दरअसल कभी भी नहीं थे। महंगाई इस समय वहां पर चरम पर है, बेरोजगारी की कतार जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है। नौकरी मिल भी जाए तो मकान खोजना मुश्किल है, मकान है तो किराया बहुत ज़्यादा महंगा है, खरीदने जाओ तो कोई भी मकान आठ से दस लाख डॉलर से कम का मिलता ही नहीं है। एक कनाडाई डॉलर की अगर मैं वैल्यू की बात करूं तो करीब 62 इंडियन रुपीज़ के बराबर है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी बहुत अच्छे से काम नहीं रहा कर रहा है। और यही सब सोचकर jagmeet singh की न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी NDP ने Trudeau से नाता तोड़ लिया है। जगमीत को फिलहाल लगता है कि Trudeau के साथ रहते हुए अगर वो लड़े तो उनकी भी नैया डूब जाएगी। और देखिए, यही राजनीति होती है। राजनीति में आप किसके साथ हैं ये बात तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन कब किस पॉइंट पर आपको किसका साथ छोड़ देना है ये भी आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, वरना आपके पड़ोस में आग जो लगी हुई है वो आग आप तक आपके घर तक आने में बिल्कुल भी देर नहीं लगती। 338 की संसद में NDP के पास करीब 24 सांसद हैं। मार्च 2022 में Liberal Party के एक सौ चौवन सांसदों के साथ NDP के 24 सांसद जुड़े थे, तब Trudeau प्रधानमंत्री बन पाए थे। लेकिन justin trudeau अपने इस मददगार दोस्त से इतने अधिक उपकृत महसूस करने लगे कि उसी के कहने पर भारतीय विरोध पर वो उतर आए। जून 2023 में खालिस्तान समर्थक निज्जर को खत्म किया गया था। सितंबर 2023 में जी ट्वेंटी के वे दिल्ली में हुए शिखर सम्मेलन से लौटने के बाद प्रधानमंत्री justin trudeau ने संसद के अंदर इस पूरे कांड के पीछे भारत का हाथ होने का सीधे तौर पर इशारा किया था। ऑपरेशन ब्लू स्टार की बरसी पर जो जुलूस टोरंटो में निकाला गया था, उसमें प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के पुतले को जिस तरीके से दिखाया गया था, वहां पर उनकी सरकार ने इन हरकतों का कोई विरोध तो छोड़ दीजिए, कोई एक्शन तो छोड़ दीजिए, चुप्पी ही साध ली थी। यूं मान लीजिए कि बस हमें कुछ बोलना ही नहीं है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर अब जब उनके दोस्त ने उनका साथ छोड़ दिया है, तब ये Trudeau भाई साहब आखिर क्या करेंगे। देखिए, अब जबकि खालिस्तान के कट्टर समर्थक jagmeet singh ने Liberal Party से रिश्ता तोड़ लिया है, तो ऑब्वियस सी बात है justin trudeau के सामने बहुत बड़ी समस्या है कि अब खालिस्तान और निज्जर के पूरे मसले पर क्या वो चुप्पी साधेंगे। NDP नेता jagmeet singh शायद अगले महीने से शुरू होने वाली संसद में Trudeau के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव खुद लेकर आए, लेकिन जब तक इस प्रस्ताव पर 119 सीटों वाली Conservative Party के नेता पेरे पेरिवेरे कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं देते, तब तक कुछ नहीं होगा। यूं भी क्यूबेक पार्टी के 32 सांसदों का रुख भी Trudeau मतलब Trudeau का भविष्य तय करने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी Trudeau के पास में करीब 130 सांसद हैं और उनको प्रधानमंत्री बने रहने के लिए 9 सांसद और चाहिए। इसलिए ये मान लेना सही नहीं होगा कि Trudeau सरकार अब गिरी। अलबत्ता ये ज़रूर हो सकता है कि कनाडा समय से पहले आम चुनाव करा ले, तब पॉसिबली justin trudeau के एक बार फिर से प्रधानमंत्री बनने पर एक ब्रेक लग सकता है। कनाडा में Liberal Party की Trudeau सरकार पर भले ही अक्षमता के आरोप लगे हों, लेकिन फ्यूचर में Conservative Party के मेजॉरिटी लाने के भी संकेत नहीं हैं। यहां पर आपको एक बात ध्यान रखना चाहिए कि कनाडा यूएसए पर बैकयार्ड में है। अमेरिका किसी भी तरह कनाडा की अनदेखी नहीं करेगा। और अब इंतजार है तो ये कि नवंबर 2024 में अमेरिका में किसकी सरकार बनती है। अगर डेमोक्रेट्स आए तो वे Trudeau को सपोर्ट करेंगे ही करेंगे, और डोनाल्ड ट्रंप की रिपब्लिकन पार्टी जीती तो शायद वो पेरे को सपोर्ट करें। लेकिन अभी हाल फिलहाल में जो हालात बन रहे हैं उसमें अल्ट्रा लेफ्ट पार्टी NDP के जीतने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि Conservative Party से उनका तालमेल पॉसिबली मतलब लग नहीं पा रहा है कि हो पाएगा। उन्हें अकेले दम पर ही लड़ना पड़ेगा। पर यह बात तो तय है कि जो भी आएगा अब वो भारत से उतना ज़्यादा पंगा नहीं लेगा जितना 2015 के बाद से फिलहाल कनाडा से देखने के लिए मिला है।
दरअसल 2018 में भी जब justin Trudeau भारत आए थे तब उन्होंने मजाक मजाक में कहा था कि उनकी सरकार में भारत की मोदी सरकार से कहीं अधिक मंत्री हैं। उस समय Trudeau सरकार में तीन सिख मंत्री थे, आज उनकी संख्या चार है और कनाडा की कुल आबादी में से दो परसेंट प्रतिशत सिख हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि वहां गुरुद्वारों में वोटिंग पर बातचीत होती है और डायरेक्शंस भी जारी होते हैं। साथ ही सिख समुदाय अपने लोगों के लिए काफ़ी फंड्स भी इकट्ठे करता है, इसलिए वहां की अठारह सिख सांसद हैं। कनाडा में जिस तरह से रिफ्यूजीज़ के बहुत सारी कम्युनिटीज़ बनी हुई हैं, उनमें से ज़्यादातर राजनीतिक चेतना सिखों में सबसे ज़्यादा है। इसका फ़ायदा भी उनको मिलता ही है और खुलकर वो खालिस्तान का मुद्दा भी उठाते हैं। भारत सरकार के दफ्तरों पर प्रदर्शन भी करते हैं, खासकर टोरंटो और वैंकूवर में। दोनों जगह भारत के काउंसलर जनरल मौजूद हैं, तो ऑब्वियस सी बात है उसका इंपैक्ट अलग ही लेवल पर जाता है, लेकिन बिना सरकारी मदद के उनकी आवाज़ दबी रह जाती है। वो तो प्रधानमंत्री justin Trudeau उन्हें सपोर्ट करते रहे हैं और अपने राजनीतिक हितों के लिए वो सिखों के सुर में सुर भी मिलाते रहे हैं। उन्होंने अपने कार्यकाल में प्रवासियों को कनाडा में आकर बसने के लिए आ, मतलब प्रायोरिटाइज भी किया था। साल 2015 में जब वो पहली बार प्रधानमंत्री बने थे तब 15 लाख प्रवासी कनाडा में लाकर बसाने का लक्ष्य उन्होंने निर्धारित किया था। लेकिन सिर्फ साढ़े तीन करोड़ की आबादी वाले कनाडा में ये जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा है। एक करोड़ वर्ग किलोमीटर के विशाल क्षेत्रफल वाले कनाडा का तीन चौथाई से भी ज़्यादा एरिया आ, ऐसा है जहां पर कि कोई एक आदमी भी नहीं रहता। इसलिए Trudeau ने सोचा था कि उन्हें उन शहरों में बसने को कहा जाएगा जो खाली हैं, पर आने वालों ने कुछ सालों तक इस नियम को माना, लेकिन वे जल्द ही ओंटारियो, ब्रिटिश कोलंबिया और क्यूबेक में जाकर बसने लगे। और ऑब्वियस सी बात है, ये वहाँ के कई सारे लोगों को बात सही भी नहीं लगी। इसी तरह उन रिफ्यूजीज़ का बोझ भी कनाडा पर पड़ा जो यूएन की शरणार्थी नीति के तहत सीरिया, अफगानिस्तान और यूक्रेन से आ गए। चाइना, भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका से भी आधिकारिक लोग वहां पर पहुंचते हैं। शुरू में कनाडा के गोरों और कुलीन समाज ने इन्हें सस्ती लेबर समझकर इनको बुलाया था, लेकिन ये मेहनती लोग जब कनाडा की अर्थव्यवस्था पर कब्जा करने लगे तो जो गोरे लोग हैं वहां के वो घबरा गए। नौकरियों का बड़ा हिस्सा ये प्रवासी खा गए। मकानों को हांगकांग, ताइवान और चाइना से आए समुदाय सीधे नकदी में खरीदने लगे। इस वजह से मकानों के दाम बढ़े और अच्छी कारीगरी के काम के कारण इनका दबदबा मतलब इन सारे एरियाज में भी हो गया। मकानों पर बैंक ब्याज एकाएक दो ढाई परसेंट से बढ़ाकर पाँच से छः परसेंट तक पहुंच गया। तब Trudeau सरकार के प्रति लोगों का असंतोष जागने लगा। कनाडा के अकेले Hindi news channel Hindi Times के एडिटर राकेश तिवारी कहते हैं कि justin Trudeau 2015 में जिस अपार बहुमत से आए थे, उसी तरह से उनके जाने की पॉसिबिलिटी भी बनते दिख रही है।
जहां पर अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप लाचार हो गए थे तो वहां पर justin Trudeau ने लोगों को बचाया था। लेकिन अपने तीसरे कार्यकाल में उन्होंने सबसे पंगा ले लिया, खास करके भारत से, और यही उनके लिए एक भारी पड़ने वाली एक आस्पेक्ट भी बना। लेकिन भारत भी Trudeau और कनाडा से एक दूरी रखता है। भारत छोटे-छोटे मुल्कों को तो बहुत तवज्जो देता है, सिर पर चढ़ाता है, लेकिन कनाडा जैसे जी सेवन कंट्री के साथ उसका खिंचाव हमेशा के ही लोगों के सामने आया है। कनाडा की जो सिख आबादी है वो ऑब्वियस सी बात है कहीं ना कहीं एंटी इंडिया की तरफ जाती है, लेकिन वहाँ पर हिंदू भी हैं, मुस्लिम भी हैं। कनाडा में हिंदुओं की संख्या सिखों से थोड़ी सी ऊपर ही है, मुस्लिम भी खासी तादाद में रहते हैं और इन पर भारत की सरकार को लिटरली सोचना चाहिए कि यार इनका हमें क्या करना है। आप मुझे बताइए कि Trudeau सरकार के फ्यूचर को लेकर आप क्या कुछ सोचते हैं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।